लूट का खुलासा किया है किस तरह की लूट थी और क्या कुछ इसमें बरामद हुआ है?
दिनांक उन्नीस ग्यारह बीस को शाम को लगभग सात बजे के आसपास ककोर थाना क्षेत्र में थाने से लगभग दो किलोमीटर की दूरी पे लूट की एक घटना हुई थी और ये घटना सुलेख चंद जी के साथ हुई थी, जो एसबीआई का ग्राहक सेवा केंद्र चलाते हैं, एलआईसी के एजेंट का काम करते हैं। ये साइकिल से अपनी दुकान बंद करके अपने घर जा रहे थे। इनका गांव दस्तूरा है, जो वहां से डेढ़ किलोमीटर और आगे था। रास्ते में दो लड़के इन्हें साइकिल से गिरा दिए। गिराने के बाद इनके साथ हाथापाई करते हुए इनका लैपटॉप, डोंगल और इनके पास जो कैश था, जो तत्समय इन्होंने लगभग डेढ़ लाख रुपए दिखाया था, वो छीन करके भाग गए थे। लगातार हमारी टीमें इसके लिए प्रयास कर रही थी और हम लोग अपराधियों पर ज़्यादा नज़र रखे हुए थे, लेकिन फ़िलहाल बीती रात एक मुठभेड़ में एक नया गिरोह ये प्रकाश में आया है। पुलिस मुठभेड़ में गिरफ् पाँच लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके कब्जे से घटना में घटना से जो लूटा गया सामान था, वादी का लैपटॉप, डोंगल, दुकान की चाबी, चेकबुक और कटे हुए चेक भी दो थे और अन्य कुछ सामान इनके थे, वो बरामद किए गए हैं। चौवन हज़ार रुपये अभियुक्त के कब्जे से बरामद किया गया है और पूछताछ में बात निकल के आई है कि कुल एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये थे। बाद में वादी ने भी अपनी स्वीकारोक्ति में डेढ़ लाख के बजाय एक लाख चौंतीस हज़ार रुपये होने की बात बताई थी। पूछताछ में पता चला कि इसमें दो लड़के ये नोएडा में नौकरी करते थे। लॉकडाउन के कारण नौकरी वहाँ से छूट गई थी, खर्चे नहीं चल रहे थे और अगल बगल के गांव के सब रहने वाले हैं। मार्केट में जहाँ इकट्ठा होते थे वहीं पे ठीक सामने इनका ग्राहक सेवा केंद्र है। तो इनकी उम्र अवस्था देखते हुए उन्हें दिमाग में बात आई कि इनके साथ लूट करके हम सफलतापूर्वक पैसा छीन सकते हैं। तो प्लान्ड वे में दो दिन पहले सत ग्यारह तारीख को जो है पहले इन्होंने इसकी रेकी की, इसके बाद फिर उन्नीस तारीख को इनके द्वारा एक घटना की गई और फिलहाल अभियोग का अनावरण हो गया है। अभियुक्तों के कब्जे से लूटे गए सामान बरामद हो गए हैं। कैश चौवन हज़ार रुपये मिला है। इनके कब्जे से दो तमंचे, कारतूस आदि मिले हैं। घटना में प्रयुक्त दोनों मोटरसाइकिलें बरामद की गई।
अब आपकी सभी समस्याओं का समाधान मिलेगा आपको एक क्लिक पर। यदि आपको ज़रूरत है electrician, car mechanic, painter, doctor, plumber की, तो सीधे जाइए G D square dot com की वेबसाइट पर, जहां आपको मिलेंगे इन सभी सर्विस प्रोवाइडर्स के नंबर। उन नंबर्स पे कॉल कीजिए और अपनी समस्या का समाधान कीजिए। तो याद रहे, आपकी सभी समस्याओं के समाधान का एक ही platform G D square dot com. अपने जनपद से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। अगर आपको हमारी खबरें अच्छी लगती है तो हमारी खबरों को लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें और खबर तहकीकात की हर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।